नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है हनुमान ज्योती चैनल पर दोस्तों, कुछ व्यक्तियों के जीवन में एक के बाद एक समस्याई बनी ही रहती है योगिता वभरपूर प्रयास के बाद भी परेशानी खत्म होने का नाम नहीं लेती अगर आपका जीवन भी समस्याई से घिरा है, तो केवर शनिवार के दिन अपने घर पर ही या फिर हनुमान जी के मंदिर में जाकर इस शक्तिशाली कारे को कर ले ये काम इतना शक्तिशाली है कि जीवन की एक दो नहीं बलकी सेकरों समस्याउं से निकलने का रास्ता ततकाल मिलता है और यदि लगातार साथ शनिवार तक इसे सच्छी शद्धाव विश्वास के साथ कर तो पूरे जीवन में हनुमान जी की क्रिपा से किसी भी समस्याउं का सामना ही नहीं करना पड़ेगा अगर समस्याउं से हमेशा के लिए मुक्ती चाहते हो तो शनिवार के दिन हनुमान जी की इस तुति का पाठ अपने घर में ही या फिर श्री हनुमान जी के मंदिर में जाकर सुन्दरकान का पाठ करें इसके पाठ में केवल सवा घंटा ही लगता है सुन्दर कान्थ का पाथ सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला माना गया है किसी भी प्रकार की परेशानी या संकट हो सुन्दर कान्थ के पाथ से या संकट तुरंथ की दूर हो जाता है अगर कोई बहुत बड़ी परेशानी में उलजे हो तो एकांट में बैठकर सुन्दर कांट का पाठ करने से हर परेशानी का हल मिल जाता है जीवन में किसी प्रकार की समस्या उत्पन होती है तो आप संकल्प लेकर लगातार सुन्दर कांट का पाठ करें सुन्दर कान्थ के पाठ से एक नहीं बलकी अनेक सैकरों समस्याओं का समाधान तुरंथ मिलने लगता है श्री राम चरित मानस को रचने वाले गोस्वामी तुलसीदास के अनुसार हनुमान जी को जल प्रसंद करने के लिए सुन्दर कान्थ का पाठ एक रामबान उपाय है सुन्दरकान पाठ करने वालों के जीवन में खुशियों का संसार होता है और उनका जीवन सुकमय होता है अनेक परिशानियों के कारण आत्मविश्वास की कमी होने लगे तो तुरंद सुन्दरकान का पाठ आरंब कर दे कुछ ही घंटों में चमतकार दिखाई देने लगेंगे अगर कुंडली में कोई भारी दोश है जिसके कारण खुशाल परिवार की सुख शान्ती चिन रही हो तो पूरे परिवार के साथ बैठ कर सामोहिक सुंदरकान का पाठ करने से परिवार में सब कुछ ठीक हो जाएगा सुंदरकान करने वाले व्यक्ति के अंदर सकारात्मक और विचारात्मक और उर्जा का संचार होने लगता है व्यक्ति किसी भी कारे में अपनी रुची दिखाता है तो उसमें सकारात्मक परिणाम मिलते हैं किसी भी शुब कारे को शुरू करने से पहले, अगर सुन्दरकान का पाठ कर लिया जाए, तो वो कारे बहुत अधिक फलदाई हो जाता है, सुन्दरकान का पाठ करने से व्यक्ति के मन से भय जाता रहता है, और आत्म विश्वास एवं इच्छा शक्ती प्रबल हो जाती है, स दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जानकारी जरूर अच्छी लगी होगी। दोस्तों ये उपाय जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जये श्री राम।